हाई एब्रिबन तो कैसे आप सभी तो देखिए आज हम डिसकस करेंगे कि सोल इंटर्ल असेस्मेंट में लॉग इन प्रॉब्लम को लेकर काफी स्टुडेंट के कमेंट आ रहते हैं कि सरम लॉग इन नहीं कर पा रहे हैं LMS पोर्टल पर इसका सॉलूसन क्या है हमारा है वो रिवाइज किया गया सोल की तरब से इसमें बताया गया कि आपकी जो इंटर्ल अपरेल से शुरू कर दिया जाएंगे अगर एक-दो दिन आगे-पीछे होता भी है तो एक मही से आपके सारे जो इंटर्ल असेस्मेंट वह सुरू हो जाएंगे तो यह मुझे लगता इन फ्यूचर भी स्टूडेंट जरूर देखेगा-जब इंटर्ल अस्मेंट आप दे रहे होंगे तब भी यह उतनी आपके लिए अल्कुल रहेगी आप बात कर लेते हैं कि यह इंटर्ल अस्मेंट आकिर हो किसके रहे है तो यह वीडियो स्रब उनी इस्टूडेंट के ल कोई भी इंटल असेस्मेंट नहीं होंगे मैंने कुछ चीजें देखी ऐसे मैंने कुछ केसिस ऐसे देखे जो दोजार इकीस बैच के स्टुदेंट है जो भी ठट सेमस्टर में आ गये है या जो एक्जाम देंगे फौर सेमस्टर का बहुत स्टुडेंट भी इसपे लॉग इ करने की को सिस करने पर उनका जब हो गई नहीं तो लॉगिन होगा कैसे हो पॉंडल आपका इचीज को अब नोट कर लीजिए यह सिर्फ इंटर अस्वेंट दोजार बाईस और टीज वाले इस्टूएंट जो अभी साइट और फोर सेमस्टर में आ चुकी है अब बात कर लेते हैं आपके इंटर नस्मेंट को लेकर कि आपके इंटर नस्मेंट की जो डेट सीट है जो सिडूल है वो जारी हो चुका है बट अब लॉगिन प्रॉब्लम आब बलाहर पोर्टल जो इनका पोर्टल पर होगा जिसका रिंग मैं डिस्क्क्रिप्षन बॉक्स में ले दिया है प्रज्यान्दूULLER.com में आपको डे दिया है बाकीस वीडियो के भाद्रियं से भी आप जेख सकते हैं यही आपका दर्टल का इस पे आपकर एपके आपक चुका हूँ जिनको नहीं पता आप को पता होगा ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि आप पहली बाद नहीं जाए आप सेकेंड टाइप देने जारों इस पोर्टल पर यूँ अब बात की जाए पासवर्ड की तो मोस्लिए ऐसे स्टूडेंट जो अपना पासवर्ड भूल चुकी है या ऐसे भी स्टूडेंट जिनको याद ही नहीं है पासवर्ड क्या है तो ऐसी कंडिसर में अगर आप पूपना पासवर्ड भूल गए या पौडल लॉग इन नहीं हो रहा है तो आप एक काम कीजिए आप पासवर्ड को और लीजिए अब काभी स्टूडेंट को परिशा नहीं हो रही है कि password forget को लेकर मैं आपको एक चीछ किलर कर देता हूं देखे जब भी आप forget करने जाओगे तो महाँ पे आपको अपना email id नहीं डालना है महाँ पे आपको अपना user id डालना है जो ही user id से आप login करते हैं वो user id डालोगे उसके बाद आपके दो आपसन रहींगे email और mobile mobile वाला option काम नहीं कर रहा है email पर आपके लिंक आएगा एक OTP मतलब कह सकते हैं लिंक आएगा एक mail आएगा LMS द्वारा email आपको select करना है उसके बाद नीचे capture डालना है capture में भी काफी student को परिसा नहीं हो रही है क्या परिसा नहीं हो रही है capture सभी डालते मां wrong so करता है ऐसा पॉसिवल ही नहीं हो सकता आप ठीक से डाली है अगर ठीक डालने के बाद किस पर जाएगा mail आपके उस email पर जाएगा जो email आपके एडविशन के टाइम पर आपके अकाउंट से लिंक है जो आपके एडविशन से लिंक है उसी email पर आपको एक link जाएगा मेल जाएगा अब होता ही है कि काफी स्टूटेंट ऐसे भी कंप्लेंड कर रहे है सर मेरा email आइडी बंद हो चुका है अब मैं ऐसी कंडिशन में क्या करूँ तो आपके इमेल आइडी आपका बंद हो चुका है या ब्लॉक हो चुका है पर वो email पहले मेरे पास था अब मेरे कर दिया है बाकि अगर online तरीके से email चेंज की बात की जा तो चेंज कैसे होगा तो यह सारी सर्विसी अभी offline यह आप जाकर करवा सकते हो एक बार email होने के बार जो mail है वो आपके उसी update वाले email पर आजाएगा जैसी वह account में आपके update हो जाएगा ठीक है उसमें एमेल आएगा email पे link दे रखा होगा उस link पे click करोगे महां जाकर जो अपना password उसको reset करोगे new password डालोगे confirm पास्पट करोगे अपना पास्पट जन्रेट हो जाएगा उसकी बार user ID डालके और जो new password आपने जन्रेट किया उसको login करके अपना password जो है उसको login कर सकते हो अब काफी student की problem है sir मेरा email ID चालू है मैं जो आपने process बता है मैं वह कर भी रहा हूं ऐसा नहीं है process complete नहीं हो रहा काफी student की problem sort होगी क्योंकि मैंने last video बडाईटी उसके काफी problem जो student की तो sort out होगी बड़ प्रॉब्लम ही होती कि काफी student ऐसे बीड़े है जो यही कहते है sir मैं सब्सक्राइट डालना हूं पर email ही नहीं आ रहा इंबैलिड बता रहे है क्या अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो यह तो आपकी detail में कुछ गलती है यह यह आप जो LMS portal है प्रग्यान पोर्टल है उसमें कुछ issue हो सकता है कि आपका जो mail है हो सकता है कुछ देर बाद है तो क्योंकि अभी तक assessment शुरू नहीं हुए पासवर पर जन्नेट करें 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 कर रखी है यूजर इडी एक होता है सबका उचेंज नहीं होता पासवर आप जिन नहीं चाहे मर्जी चेंज कर सकते हो कोई दिकर वाली बार नहीं है और एक हाँ जब भी आप लॉगिन करते हो तो मां TCS 10 कर की लिखा लिखा लिए तो इसे बार जोको HAR जो कि उपिलो फिर लॉग इन हो तो इस लोगिन बार बार वह ग सब्सक्तमार अप्रांटर नहीं पर जाए खायर रिखा हो तो एक मही तक सबके तो असेस्मेंट है और जैसी डाइलाइस आईगे अब आपको बता देंगे इस वार भी तो वीडियो केस लेगी जोबताएगा तो हमारे चैनल के साथ जोड़े रहिए और देखते रहिए कॉलेज अपडेट थैकि जोबत जोबत